Hello everyone, I welcome to all Edexplain. मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Edexplain पर। आज हम बात करेंगे united nation के बारे में। Here you can see flag as well as emblem of the United. यदि हम बात करें united nation के एस्टेब्लिशमेंट की, तो UN चार्टर जो साइन किया गया था वो 26 जून 1945 को किया गया था। UN चार्टर का मतलब होता है कोई भी लॉ बनाने से पहले जो बिल इंट्रोड्यूस किया जाता है वो चार्टर कहलाता है। और यदि हम बात करें united nation कब केम इनटू फोर्स या एग्जिस्टेंस में कब आया था, 24 अक्टूबर 1945। ये ऑन ऑफिशियल डेट है कि united nation इस दिन को फॉर्म हुआ था या बनाया गया था 24 अक्टूबर 1945 को। यदि हम united nation की ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में बात करें तो ये फिक्स हैं। यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं, Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश। आपको याद रखना है हिंदी united nation की ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। मेंबर और member country of United Nation की बात करें तो 193 मेंबर स्टेट्स हैं और 2 ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं। ठीक, 193 मेंबर स्टेट्स का मतलब है कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, 193 कंट्री हैं। लास्ट कंट्री जो इसमें ऐड हुआ था united nation में वो था साउथ सूडान, जो मेनली सूडान से अलग होके बना था 2011 में। यदि हम सूडान की बात करें तो ये एक अफ्रीकन नेशन है। और यहाँ पे ऑब्जर्वर स्टेटस में जनरल असेंबली, united nation का जो जनरल असेंबली है वो काउंट किया जाता है। यदि हम फाउंडिंग की बात करें, जब united nation बनाया गया था 1945 में, तब united nation में 51 मेंबर स्टेट थे और करंटली यहाँ पे 193 मेंबर स्टेट हैं। और यदि हम बात करें लीडर्स ऑफ united nation की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं general secretary, general assembly president, economic and social council president, उनके नाम भी आप यहाँ पे पॉज करके पढ़ सकते हैं। एंटोनियो गुतेरस जो कि general secretary of United Nation है। Aim of the United Nation, यदि हम united nation के उद्देश्य की बात करें तो इसका मेनली उद्देश्य है inter governmental organisation, means 193 member state जो है united nation में उनको एक दूसरे से कनेक्ट करना। यदि उसके अलावा भी बात करें तो इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करना और डेवलप और डेवलप करना फ्रेंडली रिलेशन अमंग नेशन, मतलब 193 जो मेंबर स्टेट हैं इनके बीच फ्रेंडली रिलेशन को डेवलप करना, कोऑर्डिनेशन को डेवलप करना, जिससे वॉर की सिचुएशन एग्जिस्टेंस में ना आए। यदि हम आगे बात करें तो united nation का जो मेन रोल है वो protecting human right, human right को प्रोटेक्ट करना और ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोवाइड कराना नीड कंट्री को, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट ग्रोथ को अपहोल्ड करना एंड इंटरनेशनल लॉ को मेंटेन करना। यदि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करें तो यहाँ पे united nation के माध्यम से कुछ गोल सेट किए गए हैं कंट्री के लिए, जो कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड, कुछ वाटर से रिलेटेड हैं, जिनमें इन सभी को प्रोटेक्ट करना है और कम से कम कार्बन एमिशन को जनरेट करना है।
Why United Nation create, United Nation को क्यों बनाया गया था? The United Nation was establish after World War Second. World War Second के बाद united nation का फॉर्मेशन हुआ था। मेनली इसका उद्देश्य था फ्यूचर वॉर को प्रिवेंट करना, आगे वॉर ना हो इसके लिए united nation को फॉर्म किया गया था। united nation जो है league of Nation का सक्सीडिंग है। League of Nation पहले बनाया गया था, उसके बाद united nation का फॉर्मेशन किया गया था। 25 अप्रैल 1945 को 50 गवर्नमेंट मिलती हैं इन सैन फ्रांसिस्को। सैन फ्रांसिस्को है यूएसए में, और कॉन्फ्रेंस करती हैं और एक चार्टर को क्रिएट किया जाता है। चार्टर मतलब ड्राफ्ट को बनाया जाता है जिसमें अडॉप्ट किया जाता है कि united nation का फॉर्मेशन किया जाएगा और united nation 24 अक्टूबर 1945 को एग्जिस्टेंस में आ जाता है और ऑपरेशन united nation की जो है वो बिगिन हो जाता है, जैसे कि वॉर को एस्केलेट करना, वॉर को रोकना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करना और फ्रेंडली कंट्री के बीच में कोऑर्डिनेशन करना। First mission of United Nation, United Nation का जो पहला मिशन था वो मेनली क्या था, जब united nation का फॉर्मेशन हुआ तब वर्ल्ड में बाईपोलर था, मतलब वन साइड यूएसए था, यूएसए था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और अनदर साइड था सोवियत यूनियन, जिसे हम यूएसएसआर के नाम से जानते हैं। यूएसएसआर का पूरा नाम आपको याद रखना है, फुल फॉर्म याद रखना है, Union of Soviet Socialist Republic, जो कि 1922 से 1991 तक रहा। 1991 में यू यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो जाता है और बहुत सारी कंट्री का फॉर्मेशन होता है, जैसे सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज हैं वो यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन मतलब टूटने के बाद ही इन कंट्री का कंट्री एग्जिस्टेंस में आई थी। आगे यदि हम बात करें तो यूनाइटेड स्टेट और जो सोवियत यूनियन थे इनके बीच बहुत सी कंट्री एलाइज थी। कुछ कंट्री सोवियत यूनियन की तरफ थी और कुछ कंट्रीज united nation की तरफ थे, जो मेनली वेस्टर्न वर्ल्ड था, जिसमें यूके, फ्रांस, जर्मनी ये सभी कंट्री यूनाइटेड स्टेट की तरफ थी और कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान ये जो कंट्रीज थी ये सोवियत यूनियन की तरफ थी। और इंडिया जो था नेम था, मतलब नॉन अलाइंड मूवमेंट में पार्टिसिपेट करता, मतलब नैम को ज्वाइन किया था। इंडिया इन दोनों में से किसी भी कंट्री के साइड नहीं था। इन दोनों united nation और united nation का जो मेनली वर्क था, यूनाइटेड स्टेट और सोवियत यूनियन के बीच जो मिलिट्री इंगेजमेंट बढ़ रहा था और स्पेस वॉर स्टार्ट हो रही थी, इनको प्रिवेंट करना था, इनको रोकना था और कम से कम मिलिट्री इंगेजमेंट हो अदर कंट्री के बीच में, इसको प्रिवेंट करना था। और इसके अलावा यदि हम बात करें united nation की जो मेंबरशिप है वो कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रही थी, क्योंकि जो डीकॉलोनाइजेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका था 1960 के आसपास, जिसमें 80 फॉर्मर कॉलोनीज जो थी वो इंडिपेंडेंट गेन कर चुकी थी और वो united nation का पार्ट बन गई थी, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा कंट्री united nation में पार्ट united nation में ऐड हो रही थी, मतलब united nation की मेंबरशिप को गेन कर रही थी और ज़्यादा से ज़्यादा वर्ल्ड बाईपोलराइज से मल्टीपोलराइज हो रहा था।
Here you can see map of the USSR from 1945 to 1991। यहाँ पे आप मैप देख सकते हैं यूएसएसआर का, Union of Soviet Socialist Republic का, जो 1945 टू 1991 है। यदि हम यहाँ पे रसिया को, मॉडर्न डे रसिया को टू पार्ट में डिवाइड करें तो ये पार्ट है ईस्टर्न और ये पार्ट है वेस्टर्न। जो वेस्टर्न पार्ट है वो मेनली लाई करता है इन द यूरोपियन कॉन्टिनेंट और जो ईस्टर्न पार्ट है वो लाई करता है इन द एशियन कॉन्टिनेंट। जो रसिया की मेनली फेमस सिटीज़ हैं वो यहाँ पे हैं, जो कैपिटल है मॉस्को वो वेस्टर्न साइड में है, यहाँ पे व्लादिवोस्तोक और ये फार मोस्ट रीजन कहलाता है रसिया का। The United Nation has six principal organ. United Nation की बात करें तो यहाँ पे सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन है, मतलब बोल सकते हैं सिक्स बॉडी है जो united nation से जुड़ी हुई हैं। द जनरल असेंबली जिसमें ऑल मेंबर स्टेट आते हैं, 193 जो कंट्री है सभी जनरल असेंबली का पार्ट है। यदि the security council, security council में मेनली पांच परमानेंट सीट होती हैं और दस नॉन परमानेंट सीट होती हैं। पांच परमानेंट सीट जो हैं वो यूएसए, रसिया, चाइना, फ्रांस और यूके के पास है और दस नॉन परमानेंट जो सीट होती हैं वो बदलती रहती हैं, चेंज होती रहती हैं। इंडिया आठ बार नॉन परमानेंट मेंबर का पार्ट था। और जो थर्ड प्रिंसिपल है ऑफ united nation का वो इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, फोर्थ ट्रस्टशिप काउंसिल, फिफ्थ है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जहाँ पे कुलभूषण जाधव का केस रनिंग है, और जो सिक्स है UN सेक्रेटेरिएट है। united nation की कुछ स्पेशल एजेंसीज हैं जैसे द वर्ल्ड बैंक जो कंट्रीज़ को लोन प्रोवाइड कराती हैं, डेवलपिंग कंट्रीज जैसे इंडिया है, पाकिस्तान है, इजिप्ट है, इन सभी को लोन वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के द्वारा प्रोवाइड कराए जाते हैं। WHO की बात करें, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो मेडिकल असिस्टेंस प्रोवाइड कराता है कंट्री को, और द फूड प्रोग्राम जिसमें बच्चों को और जो नीडी कंट्री होती है उनको फूड सप्लाई किया जाता है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के द्वारा। UNESCO की यदि हम बात करें, the United Nation Educational Scientific and Cultural Organization जिसके माध्यम से बच्चों में एजुकेशन प्रमोट किया जाता है, बच्चों में साइंटिफिक टेम्परामेंट को डेवलप किया जाता है और कल्चरल हेरिटेज साइट्स जो होती हैं उनको प्रमोट करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए यूनि-, UNESCO वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित करता है हर एक साल में। Unicef की बात करें तो Unicef जो है मेनली बच्चों के लिए काम करता है। Unicef का फुल फॉर्म है the United Nation Children's Fund, जो कि मेनली बच्चों के, बच्चों को पॉवर्टी से बाहर निकालने के लिए और एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए Unicef united nation के साथ मिलके काम करता है। History of the United Nation. United Nation की यदि हिस्ट्री की बात करें तो united nation क्रिएट होने से पहले 1945 के पहले बहुत सी इंटरनेशनल ट्रिटी जो थी वो एग्जिस्ट में थी, बहुत सी international treaty country to country exist करती थी। जो international committee of Red Cross था, रेड क्रॉस भी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड कराता था जो विक्टिम है उनको।
और यदि हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो यूएसए की बहुत सी ट्रीटी हैं विथ जापान, फिलीपींस और साउथ कोरिया कि यदि कोई भी कंट्री जापान या साउथ कोरिया फिलीपींस पर अटैक करती हैं तो वो ऑब्वियस अटैक माना जाएगा यूएसए पर और यूएसए रिटेलिएट करेगा उन पर। यदि हम वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट होने का मेन रीजन की बात करें तो वो था आर्चड्यूक फर्डिनेंड। आर्चड्यूक फर्डिनेंड इनकी डेथ के कारण ही वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट हुआ था। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो था 28 जुलाई 1940 से 11 नवंबर 1980 तक था। आर्चड्यूक फर्डिनेंड की बात करें तो 1896 से जब तक इनकी डेथ हुई थी तब तक ये हंगरी तथा बोहेमिया के राजकुमार थे और ऑस्ट्रिया हंगरी के बनने वाले अगले राजा भी यही थे, आर्चड्यूक फर्डिनेंड। पर इसके बाद क्या होता है, जब वो सराजेवो में थे तब ऑस्ट्रिया हंगरी ने अचानक सर्बिया के खिलाफ युद्ध घोषित कर दिया, जिसमें मेनली टू पावर थी। फर्स्ट थी एलाइड पावर और सेकंड थी सेंट्रल पावर। एलाइड पावर की बात करें तो France, British Empire, Russia, Serbia और इटली, यूनाइटेड स्टेट, ये सभी कंट्री एलाइड पावर में थी। और सेंट्रल पावर में Germany, Austria Hungary, Ottoman Empire और बुल्गारिया थे। ऑटोमैन एम्पायर की बात करें तो present day modern day Turkey है Ottoman Empire. Post world war, world war के बाद की पोजीशन क्या थी इसको देख लेते हैं। यूनाइटेड स्टेट और जो ब्रिटेन थे वो चाहते थे कि एक परमानेंट इंटरनेशनल बॉडी बनाई जाए जो दुनिया में, वर्ल्ड में पीस को सिक्योर कर सके, पीस को मेंटेन कर सके। प्रेसिडेंट वुड्रो विल्सन जो थे वो इसके वोकल एडवोकेट थे, मतलब प्रेसिडेंट वुड्रो विल्सन फ्रंट से लीड कर रहे थे और उन्होंने 14 पॉइंट इंटरनेशनल बॉडी को प्रपोज की जिससे वर्ल्ड को समाप्त किया जा सके और एक नई इंटरनेशनल बॉडी का फॉर्मेशन किया जा सके। जो न्यू फॉर्मेशन होता बॉडी का उसका नाम था लीग ऑफ नेशन। 1990 में ट्रीटी ऑफ वर्साइल साइन होती है जिसमें वर्ल्ड को, वर्ल्ड वॉर को समाप्त किया जाता है। ठीक है, उसके लिए 14 पॉइंट जो वुड्रो विल्सन के द्वारा सुझाए गए थे उनको मान लिया जाता है और वर्ल्ड को ऑफिशियली समाप्त कर दिया जाता है और लीग ऑफ नेशन को फॉर्म किया जाता है। UN सेनेट जो था, मतलब जैसे इंडिया में पार्लियामेंट है वैसे यूएस में सेनेट है। सेनेट जो है रेटिफिकेशन कर देता है, रेटिफाई कर देता है और जो बिल है वो इंट्रोड्यूस हो जाता है और रेटिफाई हो जाता है और लीग ऑफ नेशन का फॉर्मेशन हो जाता है और 42 नेशन जो थे वो इसमें रेटिफाइड कर देते हैं, मतलब 42 नेशन जो होते हैं लीग ऑफ नेशन को इंटरनेशनल परमानेंट कमीशन के रूप में मान्यता प्रदान कर देते हैं और ये इंटरनेशनल बॉडी बन जाती है। जैसे प्रेजेंट डे united nation है वैसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, बाद लीग ऑफ नेशन का फॉर्मेशन किया गया था। How League of Nation ineffective, League of Nation जो था वो इनइफेक्टिव कैसे साबित हुआ? फर्स्ट जो था इसका रीजन, वो लीग ऑफ नेशन बनाया क्यों गया था? मेनली वर्ल्ड में पीस को मेंटेन करने के लिए, पीस और हार्मनी को मेंटेन करने के लिए। पर क्या होता है, जापानीज जो आर्मी थी, जापानीज जो किंगडम था वो मंचूरिया पर अटैक कर देता है। मंचूरिया प्रेजेंट डे लोकेटेड है इन चाइना।
ठीक है, 1933 में, फरवरी 1933 में 40 नेशन जो होते हैं चाइना के साथ वोट करते हैं और जापान के अगेंस्ट वोट वोट करते हैं कि चाहे मतलब जापान को अपनी आर्मी विड्रॉल कर लेनी चाहिए फ्रॉम मंचूरिया, पर जापान डिनाई कर देता है आर्मी को विड्रॉल करने से विड्रॉल करने से। आगे क्या होता है, इटलो इटैलो इथोपियन वॉर जो होती है वो स्टार्ट हो जाती है, और जिसे लीग ऑफ नेशन प्रिवेंट करने में फेल हो जाता है, जिसके कारण भी लीग ऑफ नेशन इनइफेक्टिव साबित होता है। और वर्ल्ड वॉर सेकंड जो मेजर रीजन था, क्योंकि पीस को मेंटेन नहीं कर पाया और वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट हो गया, जिसके कारण लीग ऑफ नेशन इनइफेक्टिव साबित हुआ और इसको एबॉलिश कर दिया गया। उसके बाद united nation का फॉर्मेशन किया गया। ये आप देख सकते हैं वर्ल्ड मैप, ठीक है, यहाँ पे आप इंडिया की लोकेशन देख सकते हैं। Thank you for watching and make sure to subscribe and press the bell icon. Thank you.